नाश्ता डेली घर में बनाते हैं, हर बार सोचना होता है आज क्या बनाऊँ, आज कुछ अलग बनाते हैं, आज कुछ ज़्यादा यमी, आज कुछ टेस्टी। मैं आज आपके साथ ऐसा ही यमी, टेस्टी और हेल्दी नाश्ता शेयर करूँगी जो बना है दाल और अंडे से। यह नाश्ता बहुत ही लाजवाब, बहुत ही टेस्टी और साथ में सुपर हेल्दी भी है। ये उन लोगों को बहुत पसंद आएगा जिन्हें अंडा पसंद है, जो एग लवर है और अंडा खाना चाहते हैं। तो ये जो आप देख रहे हैं सामने, ये है हमारा नाश्ता जो मैंने बनाया है दाल और अंडे से, जो बनने के बाद आप देखिए इसका टेक्सचर और देखने से ही, लुक से ही आपको समझ में आ रहा होगा कितना यमी बना है। बहुत सिंपल भी है, ईज़िली आप दो चीज़ों से बना सकते हैं। तो चलिए इसी की recipe मैं आपके साथ शेयर करूँगी। सुपर यमी अंडे के साथ ये नाश्ता, इसे अंडा बड़ा भी बोलते हैं। तो अगर आपको पसंद आएगा तो वीडियो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और साथ में चैनल सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं ये यमी सा अंडे का नाश्ता। और इसका दिखा रही हूँ मैं आपको कितना फ्लफ़ी भी है, तो इसे आप देखिए और चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे लिया है उड़द की दाल। आप इस नाश्ते को मूंग के दाल से भी बना सकते हैं, बहुत यम्मी, बहुत हेल्दी रहेगा। यहाँ पे मैंने उड़द दाल लिया है, इसे मैंने एक घंटा डेढ़ घंटा पहले भिगो दिया था। तो एक से डेढ़ घंटे में उड़द दाल बहुत ही अच्छे से भीग जाता है, फूल जाता है। मैंने यहाँ पे धुली दाल ली है, आप छिलके वाली भी ले सकते हैं, बाद में छिलका हटा के साफ़ भी कर सकते हैं। मूंग का दाल भी आप इसके साथ यूज़ कर सकते हैं, उसके साथ भी बहुत ही यमी बनता है। तो भीगे हुए दाल को अच्छे से साफ़ करके आप इसे पीस लीजिए मिक्सर में। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने दाल को पीस लिया है और कंसिस्टेंसी थोड़ी टाइट रखिएगा, मतलब रनिंग फॉर्म में नहीं होना चाहिए। जैसा इडली का बैटर होता है ना, सेम उसी तरह से इसी कंसिस्टेंसी रखिएगा। और पहला काम आपको क्या करना है, इसके बाद इसे आपको अच्छे से फेंटना है। कम से कम डेढ़ से दो मिनट, तीन मिनट तक आप इसे खूब अच्छे से फेंटिए ताकि ये हल्का हो जाए और जो नाश्ता हमारा बने वो काफ़ी फ्लफ़ी और स्पंजी बने। तो यहाँ पे मैंने फेंट लिया है। अगर आप इसे फेंटना नहीं चाहते हैं, झटपट बनाना चाहते हैं, तो आप इसमें थोड़ा सा दो तीन चुटकी डाल दीजिए बेकिंग पाउडर, उससे भी ये काफ़ी फ्लफ़ी और स्पंजी बनेगा। तो यहाँ पे मैं डालूँगी नमक। नमक आधा छोटा चम्मच मैंने लिया है।
ज़रा सा आप इसमें बेकिंग पाउडर डाल दीजिए। ये मैंने यहाँ पे डाला है नमक और इसे डाल के भी आपको थोड़ी देर भूनना है।
आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उड़द की दाल मैं पूरा एक कटोरी ली थी, हंड्रेड ग्राम्स ज़्यादा नहीं है ये, हंड्रेड ग्राम्स उड़द की दाल है। आधा छोटा चम्मच नमक और आधा छोटा चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है। आप यहाँ पे काली मिर्च पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर, जैसा फ्लेवर आपको चाहिए डाल सकते हैं। और इसे आपको फेंटना है। तो इसे थोड़ी देर आप फेंटेंगे तो ये काफ़ी फ्लफ़ी सा इसका बैटर हो जाएगा, मतलब घोल इसका बहुत हल्का हो जाता है। अगर आप नहीं फेंटेंगे तो ध्यान रखिएगा थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डाल लीजिएगा। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से फेंट लिया है।
तो ये उड़द की दाल है, आप इसे मूंग की दाल से भी बहुत अच्छा बनता है तो उससे भी बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगेगा और काफ़ी हेल्दी भी रहेगा। तो एक प्याज मैंने यहाँ पे बारीक चॉप के, चॉप करके डाल दिया है और एक छोटा टमाटर। टमाटर आप स्किप कर सकते हैं, अगर आपको बहुत ज़्यादा वेजी नहीं चाहिए तो आप टमाटर स्किप कर लीजिए। प्याज भी आप चाहें तो डालें, नहीं तो ऐसे भी बहुत ही अच्छा बनेगा। तो मैंने यहाँ प्याज टमाटर यूज़ किया है, आप इस दोनों को स्किप कर सकते हैं। टमाटर को भी अगर आपको टमाटर ज़्यादा इस तरह के डिशेस में टमाटर पसंद नहीं है तो आप टमाटर भी स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है दो अंडा, तो मैं आपको दिखाती हूँ कि अब हमें क्या करना है। सबसे पहले गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे और चढ़ाएँगे एक पैन। आप इस recipe को तवे पे भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक गहरा पैन लिया हुआ है, आप समझ रहे हैं ये तड़का वाला पैन है तो मैं उसमें बना रही हूँ। इसमें काफ़ी अच्छा गोल सा बनता है। आप इसे अगर कोई इशू नहीं है कि आप इसे इस तरह के पैन में ही बनाइए, आप तवे पे बना लीजिए, इसे बहुत ही अच्छा बनेगा। मैंने यहाँ पे ये है बैटर, मैंने इसमें डाल दिया है एक चम्मच, छोटा चम्मच सरसों का तेल। आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं, मैंने यहाँ सरसों का तेल यूज़ किया है। तो इसके गर्म होने के बाद आपको बैटर इस तरह से एक से डेढ़ चम्मच डाल के फैला लेना है। हल्का हल्का आप किनारे से स्प्रेड कर देंगे ताकि चारों तरफ ये अच्छे से पकड़ ले। तो ये देखिए इस तरह से मैंने कर दिया है और यहीं पे है अंडा डालना। तो मैं आपको दिखाती हूँ, बस डायरेक्ट आप अंडा तोड़िए और इसमें डाल दीजिए। तो एक चम्मच से मैंने यहाँ पे इसे तोड़ा है और इसमें डाल दिया है ऊपर से। अब यहाँ पे आप गैस का फ्लेम थोड़ा सा हाई करके फिर लो कर दीजिए। लो फ्लेम पे थोड़ी देर तक आपको इसे छोड़ना है। ऊपर से हल्का नमक चाट मसाला आप डाल दीजिए, हल्का सा काली मिर्च पाउडर। आप चाहें तो यहाँ पे जो भी आपका मन हो, आप चाहें तो हरी मिर्च डाल सकते हैं अगर आपको पसंद हो तो। मैं यहाँ अभी अपने बच्चों को सर्व करूँगी तो मैंने हरी मिर्च नहीं यूज़ किया है। आ, आ, अगर इस किसी को पसंद हो तो यहाँ पे आप डाल सकते हैं। तो इस तरह से आप अंडे को डाल के ऊपर से हल्का सा तेल डाल दीजिए ताकि ये किनारे से भी काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो जाए और अंदर से सिक जाए। थोड़ी देर के लिए आपको इसे ढक के रखना है। तो ये देखिए यहाँ पे लो फ्लेम कर लिया है मैंने और इसे ढक दिया है। इस तरह से ढक्कन से आप इसे ईज़िली तवे पे बनाइए, बहुत ही अच्छा बनेगा। मैं तो बस इस तरह से पैन यूज़ कर रही हूँ, आप इसे तवे पे बना सकते हैं। थोड़ी देर बाद हम इस तरह से घुमा के देख लेंगे कि ये अंदर से मतलब नीचे से अच्छे से सेट हो गया है, पक गया है कि नहीं, और फिर इसे आराम से ध्यान से पलट देंगे। तो ये देखिए नीचे से काफ़ी अच्छे से सिक गया है दाल, जो हमने उड़द की दाल का बैटर डाला था ना, ये वही है। और ये कितना बढ़िया, ये भी जैसे लग रहा है कि अंडा ही है, ऑमलेट ही है।
फिर से हम एक बार इसे ढक देंगे और थोड़ी देर के लिए लगभग 30 से 40 सेकंड के लिए लो फ्लेम पे पकने देंगे ताकि ये दोनों तरफ़ से बहुत ही अच्छे से सिक जाए। तो ये देखिए रेडी हो गया है हमारा यमी यमी अंडा बड़ा, जो बहुत ही टेस्टी के साथ साथ सुपर हेल्दी भी है। तो अगर आप इस तरह से बना के नाश्ता सर्व करेंगे कभी बच्चों को या बड़ों को बहुत ही पसंद आएगा। तो ये देखिए बनने के बाद ये कितना बढ़िया दिख रहा है और यकीन मानिए ये खाने में भी बहुत ही सुपर्ब लगेगा। तो ये देखिए यहाँ पे ये दोनों तरफ़ से लाल हो गया है, गोल्डन हो गया है। तो आप समझ ही सकते हैं कि ये बहुत ही अच्छे से सिक चुका है। यहाँ पे हम हम गैस का फ्लेम ऑफ़ कर देंगे और इसे बाहर निकाल लेंगे। तो आप ऑमलेट बहुत बार खाए होंगे, मगर ये टेस्ट लेके देखिए इसका अपना अलग ही मज़ा है। तो इसे मैंने निकाल लिया है बाहर और ये देखिए सुपर क्रंची, ऊपर से एकदम यमी सा क्रिस्पी सा लुक है। इसी तरह से दूसरा हम बना लेते हैं फटाफट से। देखिए मैंने इस हल्का सा तेल डाला है इसमें और तेल डालने के बाद गैस का फ्लेम लो कर लेंगे और इसमें इसी तरह से बैटर डाल के दोनों तरफ़ फैला लेंगे। इस तरह से फैलाने के बाद अब आपको इसमें डालना है तोड़ के अंडा। अंडा मैंने डाल दिया है, ऊपर से हल्का चाट मसाला और काली मिर्च पाउडर आप छिड़क लीजिए, हरी मिर्च डालना हरी मिर्च डालिए, थोड़ी देर इसे ढक के रख लीजिए और फटाफट से जब सिक जाए एक तरफ़ से तो पलट लीजिए। हल्का सा अगर इधर उधर अंडा फैल जाए तो कोई बात नहीं, बनने के बाद पूरा ये बहुत ही अच्छा बनता है। तो ये देखिए दोनों तरफ़ से ये अच्छे से ब्राउन हो चुका है और एकदम सिक गया है। तो ये है ना बहुत ही कमाल का नाश्ता, अंदर से आप देख सकते हैं कितना बढ़िया से पक गया है। तो कहीं कहीं भी आपको कुछ आ, मतलब यमी ही लुक दिखेगा चारों तरफ़ से। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इसे भी निकाल लिया है। तो ये फटाफट सा अंडा बड़ा बनके रेडी है सर्व करने के लिए। चाहे तो आप इसे सॉस के साथ सर्व करें, ये ऐसे ही बहुत ही यमी लगेगा। तो ये प्लेट में बनके सर्व होने के लिए रेडी है और ये रहा इसका लुक बनने के बाद। तो आप इसके लुक से ही समझिए कितना यमी लगेगा खाने में। तो फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई करिएगा इस recipe को अगर आप अंडा खाते हो तो। मिलती हूँ मैं आपके साथ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खाते रहें, खिलाते रहें और स्वस्थ रहें।